जय हिंद दोस्तों, Impact Academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत है दोस्तों। लास्ट टाइम हमने किए थे Formula Based Questions के जो टाइप किए थे, जैसे 12 फॉर्मूले मैंने आपको बताए थे, उनके बारे में आज प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है ना। मैंने कहा था भी कुछ क्वेश्चन ऐसे लाएंगे आपको इसी टाइप के, और आपको बताएंगे कि बिना फॉर्मूले के भी क्वेश्चन हो जाते हैं जो पावर टू वाले होते हैं, ठीक है ना। अब देखो, जैसे मैंने आपको बताया था फॉर्मूला, सबसे पहले फॉर्मूला क्या था हमारा, ए प्लस में बी का whole square, A square plus में बी स्क्वायर प्लस का टू ए बी, ये हमारा फॉर्मूला था। उसके बाद मैंने आपको फॉर्मूला बताया था दोस्तों, ए माइनस में बी का whole square, A square plus में बी स्क्वायर माइनस का टू ए बी, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको बताया था ए प्लस में बी का होल स्क्वायर, ए माइनस में बी का होल स्क्वायर प्लस का फोर ए बी, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको डिस्कस किया था यहाँ पर ए माइनस में बी का होल स्क्वायर, ए प्लस में बी का होल स्क्वायर माइनस का फोर ए बी, ठीक है। उसके बाद हमने डिस्कस किया था फॉर्मूला ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर, वो होता है ए प्लस का बी और ए माइनस का बी। नमस्कार भाई सभी को, जय हिंद, सत श्री अकाल। उसके बाद उसके बाद हमने फॉर्मूला किया था ए की फोर माइनस बी की फोर, क्या होता है, ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर और ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद उसके बाद हमने डिस्कस किया था सात number formula, A cube plus में बी क्यूब क्या होता है, ए प्लस का बी, ए स्क्वायर माइनस का ए बी प्लस में बी स्क्वायर, ये हमने फॉर्मूला डिस्कस किया था। उसके बाद हमने किया था आठ number formula, A cube minus B cube क्या होता है, ए माइनस का बी, ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस का ए बी, ठीक है। उसके बाद हमने फॉर्मूला यूज किया था यहाँ पर ए प्लस में बी का होल क्यूब क्या होता है, ए क्यूब प्लस में बी क्यूब प्लस का थ्री ए बी और ए प्लस का बी, ठीक है। एक बार रिवीजन करा रहा हूँ आपका मैं, ठीक है ना, ध्यान रखना। उसके बाद हमने डिस्कस किया था वो था ए माइनस बी का whole cube, A cube minus B cube minus का थ्री ए बी और ए माइनस का बी, ठीक है। उसके बाद हमने फॉर्मूला डिस्कस किया था यहाँ पर ए क्यूब प्लस में बी क्यूब प्लस में सी क्यूब माइनस का थ्री ए बी सी, क्या होता है, ए प्लस का बी प्लस का सी, ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में सी स्क्वायर माइनस का A B minus B C और माइनस सी ए। ये हमने फॉर्मूला पढ़ा था। उसके बाद लास्ट फॉर्मूला हमारा ए प्लस में बी प्लस का सी का whole square, A square plus में बी स्क्वायर प्लस में सी स्क्वायर प्लस का two A B B C और सी ए। ये हमने फॉर्मूला डिस्कस किए थे लास्ट टाइम, ठीक है, जिनके ऊपर हम दोबारा एक बार एक्सरसाइज करेंगे एक, ठीक है, छोटी सी एक्सरसाइज लेके आए आपके लिए ताकि आपका एक रिवीजन सा भी हो जाए। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इतना जोर लगा रहा हूँ मैं इसके ऊपर, ठीक है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन रुकता नहीं है कभी भी, ध्यान रखना, ठीक है। तो ये फॉर्मूला आप याद रखना, बारह के बारह एक दर्जन फॉर्मूला है, ठीक है, वन डजन फॉर्मूला है ये, एक दर्जन बारह, ठीक है। तो आपको सारे के सारे डिस्कस करें, कराएंगे अभी, ठीक है ना। देखो जैसे पहला क्वेश्चन क्या बोला कि दो संख्याओं का योग चौदह है, गुणनफल चौबीस है, तो संख्याओं के वर्गों का योग क्या होगा, ठीक है। The sum of the any two number is fourteen, their product is twenty four, what will be the square. आपको पता भी ए प्लस का बी आपको दिया चौदह और गुणनफल कितना दिया है चौबीस। आपसे पूछा है वर्गों का योग क्या होगा। अब फॉर्मूले के हिसाब से सोचें तो क्या था हमारा फॉर्मूला, कौन सा लगेगा, ए प्लस में बी का होल स्क्वायर, क्या होता है, ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस का two A B. Value put कर दें यहाँ पर, अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला करें तो वैल्यू पुट कर दो, चौदह का स्क्वायर हमें ये निकालना है, ये क्वेश्चन हमने बहुत किए थे, चौबीस, ठीक है। अभी कितना हो गया एक सौ छियानवे, ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर, चौबीस दूनी अड़तालीस। अब ये अड़तालीस प्लस का इस साइड आके क्या हो जाएगा भाई, अड़तालीस इस साइड जाके क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा, एक सौ छियानवे माइनस का अड़तालीस कितना हो जाएगा, एक सौ अड़तालीस हो जाएगा। कौन से ऑप्शन में है, बी ऑप्शन में। समझ गए ना बात। ये तो था फॉर्मूले के ऊपर काम। अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला जब इसको हम सोल्व करेंगे अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला, ठीक है, ठीक है, जब हम शॉर्टकट यूज करें इसमें, शॉर्टकट में कैसे होगा, अब जाने शॉर्टकट के बारे में, ठीक है। देखो इसने कहा दो संख्याओं का जो योग है वो चौदह है और उनकी जो गुणा है वो चौबीस है। तुम अपने दिमाग में ऐसे दो नंबर सोचो, ऐसे दो नंबर सोचो, क्योंकि ये संख्या ही तो है, ऐसे दो नंबर सोचो दोस्तों जिनका योग तो आए चौदह गुणा आए चौबीस। ऐसे दो नंबर सोचो जिनका योग कितना है चौदह गुणा आए चौबीस। अपने दिमाग में सोचना है ये बात। क्या होगा, बारह और दो चौदह, बारह दूनी चौबीस, इसका मतलब एक संख्या हमारी बारह है और दूसरी संख्या हमारी क्या है दोस्तों, दो है। ये अपनी तरफ से हमने सोच लिया ये, ठीक है भाई। एक संख्या बारह है, दूसरी अपनी दो है, क्योंकि इन दोनों का योग भी क्या हो रहा है, चौदह हो रहा है, और गुणा भी कितनी हो रही है, चौबीस हो रही है। तो इसने बोला संख्याओं के वर्गों का योग क्या होगा। आपसे पूछा संख्याओं के वर्गों का योग क्या होगा, मतलब बारह का स्क्वायर प्लस में दो का स्क्वायर आपसे पूछा गया है, तो कितना होगा, एक सौ चौवालीस प्लस का चार, बोले तो एक सौ अड़तालीस। मैंने कोई फॉर्मूला यहाँ पर यूज नहीं किया दोस्तों, तो आंसर क्या हो जाएगा, वन फोर्टी एट। इतनी बात समझे। अपनी तरफ से ऐसे दो नंबर सोचो कि भी जिनका योग तो कितना है चौदह और गुणा कितनी आई चौबीस आई। इतनी बात क्लियर है सबको। ये अपना शॉर्टकट बन जाएगा यहाँ से, इस तरीके से भी आप कर सकते हो, कोई गलत गलत नहीं होगा, कभी नहीं गलत नहीं होगा। यदि आपके मन में ऐसे विचार आते हैं कि भाई ऐसे नंबर आपसे बन जाते हैं तो वेल एंड गुड है, टाइम बहुत बचेगा आपका, ठीक है। नेक्स्ट, अगला, किन्हीं दो संख्याओं का अंतर पंद्रह है गुणा चौवन है। देखो अंतर आपको दिया है पंद्रह और गुणा कितनी दी है दोस्तों, चौवन। तो अपने हिसाब से सोचोगे, जुगाड़ क्या था जुगाड़, ऐसे दो नंबर सोचो जिसकी गुणा तो क्या है चौवन और अंतर आए पंद्रह का, वो होगा अठारह और तीन, अठारह तिया चौवन होता है, इसका मतलब एक संख्या अठारह है और दूसरी क्या दोस्तों तीन है। तो इसका मतलब आपसे क्या पूछा है, वर्गों का योग क्या होगा, इनके वर्गों का योग आपसे पूछा गया है, मतलब अठारह का स्क्वायर, ठीक है, प्लस में तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा तीन सौ चौबीस प्लस में नौ, तीन सौ तैतीस आंसर हो जाएगा। ये यदि फॉर्मूला लगाओगे ये अपना शॉर्टकट हो जाएगा। फॉर्मूला लगाओगे तो फॉर्मूला कौन सा लगेगा आपको पता अच्छे तरीके से भाई, ए माइनस बी का होल स्क्वायर फॉर्मूला लगेगा, ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर माइनस का two A B. Value put कर दो, वैल्यू पुट करोगे तो यहां से क्या हो जाएगा, ए माइनस बी कितना अपना पंद्रह, ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर माइनस का two A B, A B कितना भाई, ए बी हमारा यहाँ पर कितना है चौवन, ठीक है, दो सौ पच्चीस ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर, ये कितना हो जाएगा हमारा एक सौ आठ, एक सौ आठ इस साइड आके क्या हो जाएगा प्लस का हो जाएगा, तो ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर क्या हो जाएगा तीन सौ तैतीस हो जाएगा, तब भी यही आंसर आएगा आपको, ठीक है। जुगाड़ करोगे तो भी यही आएगा और नॉर्मल तरीके से करोगे तो भी यही आएगा, क्योंकि ये फॉर्मूले तो मैं पहले करवा चुका हूं, इनके ऊपर तो हमने काम कर लिया है। आज का जो काम रहेगा वो अपना इस तरीके से रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट, किन्हीं दो संख्याओं का योग, इसने कहा दो संख्याओं का जो योग है वो बाईस है, ठीक है, और उनकी गुणा इक्कीस है। आपसे पूछा है उन संख्याओं का अंतर क्या होगा, ठीक है। देखो ऐसे दो नंबर सोचो जिनका योग कितना हो बाईस और गुणा कितनी हो इक्कीस, वो बनेगा इक्कीस और एक, इक्कीस और एक बाईस होता है, इक्कीस से कम इक्कीस होता है, ठीक है ना। तो इसका मतलब एक संख्या अपनी इक्कीस है और दूसरी अपनी क्या है एक है, तो आंसर हो गया बीस डायरेक्ट।
फॉर्मूला लगाओगे तो फॉर्मूला कौन सा लगेगा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ए प्लस में बी का होल स्क्वायर माइनस का फोर ए बी। एक रिवीजन करवा रहा हूं आपका, टेंशन मत लेना, ये हम पहले कर चुके हैं। ए माइनस का बी कितना अपना बीस, हमें ए माइनस का बी तो निकालना है। ये कितना दे रखा है योग बाईस माइनस का फोर ए बी, ये हो गया अपना चार सौ चौरासी माइनस का चौरासी, कितना आ गया चार सौ। ये आ गया ए माइनस बी का होल स्क्वायर। स्क्वायर उस साइड जाके क्या बन जाएगा, रूट बन जाएगा। किसका होता है दोस्तों, बीस का होता है। ये आंसर हो जाएगा हमारा। इतनी बात क्लियर है, किसी भी तरीके से कर लेना, आंसर आपका यही आने वाला है, आपको सोचना पड़ेगा ऐसा नंबर, ठीक है ना। नेक्स्ट, किन्हीं दो संख्याओं का योग, क्या बोला इसने, दो संख्याओं का योग चौदह है, ठीक है, और अंतर आठ का है। अंतर कितने का दोस्तों, सोलह है, योग सोलह है, अंतर आठ का है, तो उसके वर्गों का अंतर आपसे पूछा गया, वर्गों का अंतर आपसे पूछा गया, ठीक है। ऐसे दो नंबर सोचो जिनकी गुणा कितनी आई सोलह और अंतर, गुणा कितनी, सॉरी गुणा कितनी आई आठ और योग कितना है सोलह, चार और चार बन जाएगा ना, चार और चार आठ होता है, नहीं बनेगा, चार और चार नहीं बनेगा, ठीक है। और गुणा कितनी आई आठ, अंतर है ये, अंतर सॉरी अंतर आठ आए, योग नहीं है। इसने बोला योग कितना हो सोलह और अंतर बोला इसने आठ हो। ऐसे दो नंबर सोचो जिसकी योग तो आए सोलह और अंतर कितने का आए आठ का आए, और आपसे पूछा वर्गों का अंतर क्या होगा। सोचो ऐसे दो नंबर, बन रही बात है। देखो बारह और चार क्या होता है, बारह और चार, बारह और चार सोलह होता है, और बारह और चार का अंतर कितने का होता है दोस्तों, आठ का होता है। तो यही तो पूछा आपसे, ये अपने लिए ए हो जाएगा बारह और बी हो जाएगा अपने लिए क्या चार, तो बारह का स्क्वायर माइनस में चार का स्क्वायर, एक सौ चौवालीस माइनस का सोलह, ठीक है, एक सौ चौवालीस माइनस का सोलह करें तो कितना हो जाएगा ये, चौदह में से छह गए आठ, एक सौ अट्ठाईस हो जाएगा, ठीक है। फॉर्मूला लगाओगे तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा हमारा, हमें पता है ए की दो माइनस बी की दो क्या होता है, ए प्लस का बी और ए माइनस का बी, ठीक है, ए प्लस का बी ए माइनस का बी, तो क्या हो जाएगा, मल्टी वैल्यू पुट कर दो, ए की दो माइनस बी की दो, ए प्लस बी कितना है सोलह और सोलह अट्ठा एक सौ अट्ठाईस, तब भी आपका यही आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। इतनी बात क्लियर है सबको, कोई दिक्कत तकलीफ नॉर्मल है बिल्कुल, ठीक है ना, हो गया था ये।
किसी भी तरीके से करो आएगा यही आपका। नेक्स्ट, अब ये आपने क्वेश्चन कैसे थे ये, इनके बारे में हमने डिस्कस किया था। मैंने कहा था जब ए बी सी का योग क्या हो, ए बी सी का योग, यदि ए बी सी का योग जीरो हो तो A cube B cube C cube minus three A B C क्या होता है दोस्तों, जीरो होता है। तो पहले हम देखते हैं ए बी सी का योग क्या है, यहाँ पर कितना है, दस माइनस का चालीस प्लस का तीस, क्या योग जीरो आ रहा है? तो इसका आंसर क्या आएगा, इसका आंसर दोस्तों जीरो आएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पेपरों में आता है, ठीक है, ध्यान रखना है, ठीक है, कर लोगे ना इस तरीके से, इसमें किसी को कोई दिक्कत तकलीफ हो तो बताइए। नेक्स्ट, क्या बोला इसने, आपसे पूछा है ए क्यूब प्लस में बी क्यूब प्लस में सी क्यूब। देखो मैंने कहा था यदि ए प्लस का बी प्लस का सी का योग जीरो है तो ए क्यूब प्लस में बी क्यूब प्लस में सी क्यूब किसके बराबर होता है दोस्तों, थ्री ए बी सी के बराबर होता है। किसके बराबर होता है, थ्री ए बी सी के बराबर होता है। तो यहां पर मैं योग करके देखता हूं, ए प्लस का बी प्लस का सी क्या आ रहा है, इसका योग कितना आ रहा है भाई, जीरो आ रहा है ना। तो इसका मतलब यहां पर ए क्यूब बी क्यूब और सी क्यूब क्या बनेगा, थ्री ए बी और सी। सी कितना अपना पचास, तीन तिया नौ, माइनस का नब्बे हजार हो जाएगा ना। ऐसे क्वेश्चन भी हमने किए थे, आपको याद हो तो, ठीक है ना, हो जाएगा ना, बिल्कुल सिंपल है, कोई लंबी चौड़ी बात नहीं इसमें, ठीक है। नेक्स्ट क्या बोला इसने, मैंने कहा था कोई भी नंबर दो या तीन बार हो तो हमेशा फॉर्मूला बनेगा हमारा। फॉर्मूला देखो यहां पर कितनी बार है ये, ए अपना लिए बारह है और बी अपने लिए क्या दोस्तों तेरह है। ए अपने लिए बारह है और बी क्या अपने लिए तेरह है। तो यहां से क्या हो गया, ऊपर क्या बन रहा है ए क्यूब प्लस में बी क्यूब, नीचे क्या बन रहा है ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर माइनस का ए बी। तो फॉर्मूला ऊपर खुलेगा नीचे खुलेगा, ऊपर खुलेगा, क्या बनेगा ए प्लस का बी ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर माइनस का ए बी, और नीचे क्या है ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर माइनस का ए बी। काट दो, क्या बनेगा यहां से बचेगा क्या हमारे पास ए प्लस का बी। ए कितना दोस्तों, ए अपना बारह है और बी अपना तेरह है, क्या आएगा पच्चीस आएगा। तो कौन सा ऑप्शन है हमारा पच्चीस। समझ गए ना बात, कर लोगे, बिल्कुल सिंपल है।
ठीक है, नेक्स्ट आगे देखो, ए क्या है इसमें, ए दोस्तों सैतालीस है और बी क्या है भाई, बयालीस है, यही बात है ना। ऊपर क्या बन गया फिर, A cube minus B cube, नीचे क्या है, ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस का ए बी। अब ऊपर का फॉर्मूला कैसे खुलेगा, फॉर्मूला खुलेगा ए माइनस का बी, ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस का ए बी, और नीचे क्या हमारे पास, ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस का ए बी कर जाएगा। क्या बचा अपने पास, ए माइनस का बी। ए क्या दोस्तों, ए यहाँ पर सैंतालीस है और बी अपना बयालीस है, तो क्या आएगा अपना, पांच आंसर आ जाएगा। इतनी बात क्लियर है सबको, कोई दिक्कत तकलीफ? नेक्स्ट क्या बोला इसने, ए अपना सत्रह गुना सत्रह माइनस पंद्रह गुना पंद्रह, ए सत्रह है और बी अपना पंद्रह है, तो ऊपर क्या दे दिया फिर, A square minus B square, नीचे क्या है, ए प्लस का बी, सत्रह प्लस का पंद्रह, ठीक है। तो फॉर्मूला ऊपर खुलेगा नीचे खुलेगा, ऊपर खुलेगा। क्या होता है, ए प्लस का बी और ए माइनस का बी, नीचे क्या है, ए प्लस का बी, कैंसिल आउट कर दें यहां से, हो जाएगा ना। तो देखो ये हो गया हमारा ए माइनस का बी, ए कितना है भाई, ए अपना सत्रह है और बी अपना पंद्रह है, क्या आंसर आएगा, दो आएगा। मैंने कहा था नीचे यदि ए प्लस का बी है तो ऊपर ए माइनस का बी बचेगा, और नीचे ए माइनस का बी है तो ऊपर ए प्लस का बी बचेगा। यदि फॉर्मूला ऊपर खुलेगा तो ऊपर बचेगा और नीचे खुलेगा तो नीचे बचेगा। यही तो मैंने बताया था आपको। इतनी बात क्लियर है सबको, इसमें किसी को दिक्कत तकलीफ? ठीक। नेक्स्ट क्या बोला इसने, अठारह गुना अठारह माइनस तेरह गुना तेरह, अठारह माइनस का तेरह, ए अपना अठारह है और बी क्या है भाई, तेरह है, तो मतलब इस पर दे दिया A square minus B square, नीचे क्या है, ए माइनस का बी, तो फॉर्मूला ऊपर खुलेगा ए माइनस का बी और ए प्लस का बी। मैंने कहा था नीचे यदि ए माइनस का बी है तो ऊपर क्या बचेगा, ए प्लस का बी बच जाएगा, ये कैंसिल आउट हो जाएंगे, यहां से बचेगा ए प्लस का बी, कितना है अठारह प्लस का तेरह, कितना हो जाएगा भाई, इकतीस हो जाएगा। कौन से ऑप्शन में है, ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा। इतनी बात क्लियर है, कोई दिक्कत तकलीफ? बिल्कुल सिंपल है, है ना, कोई लंबी चौड़ी बात नहीं है, टेंशन नहीं लेनी, बिल्कुल सही है भाई।
नेक्स्ट फॉर्मूला पूछा है, देखो ध्यान से फॉर्मूला करना है इसमें। बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। मैंने पूछा आपसे ए प्लस में बी का होल क्यूब क्या होता है दोस्तों? A cube, A cube plus में बी क्यूब प्लस का थ्री ए बी और ए प्लस का बी होता है। ये कौन से ऑप्शन में है? देखो ए क्यूब प्लस में बी क्यूब प्लस का three A B, A plus का बी, सी आंसर हो जाएगा। फॉर्मूला पूछा है, फॉर्मूला भी पूछ सकता है पेपर में, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट फॉर्मूला बन रहा है, देखो ए अपना क्या है यहाँ पर इक्यासी है और बी क्या है दोस्तों अड़सठ है। मैंने कहा था कोई भी नंबर दो या तीन बार है तो समझ लेना कोई ना कोई फॉर्मूला तैयार होने वाला है यहाँ पर। तो ऊपर क्या हो गया, ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर माइनस का टू ए बी। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, इसको जनरली जनरल टर्म से सोल्व करने लग जाते हैं, इक्यासी इक्यासी गुणा शुरू कर देते हैं, अड़सठ का स्क्वायर करना शुरू कर देते हैं, दो गुणा में अड़सठ गुणा में इक्यासी गुणा शुरू कर देते हैं। ऐसे नहीं करना है। तो यहाँ पर देखो ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर माइनस का टू ए बी किसका फॉर्मूला होता है, ये होता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर। किसका फॉर्मूला होता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर। ए क्या है यहाँ पर, ए अपना इक्यासी है, बी क्या है अड़सठ है, ठीक है, समझ गए बात, उसका होल स्क्वायर है ये। मतलब दोनों का डिफरेंस कितना आएगा यहाँ से तेरह, तेरह का स्क्वायर क्या आएगा दोस्तों एक सौ उनहत्तर आएगा। तो कौन से ऑप्शन में है, ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा। इतनी बात क्लियर है, कोई दिक्कत तकलीफ, सिंपल है बिल्कुल, ठीक है। दोनों का डिफरेंस कितना है तेरह, तेरह का स्क्वायर क्या होगा एक सौ उनहत्तर। मतलब विद इन फाइव सेकंड में यदि हो सकता है, थोड़ा सा टेक्निकली सोचो तो नॉर्मल तरीके से करोगे बहुत लेंथी हो जाएगा, इक्यासी का स्क्वायर करोगे, अड़सठ का स्क्वायर करोगे, दोनों के मल्टीप्लाई करके माइनस करोगे, तो ऐसे नहीं करना आपको बिल्कुल भी, ठीक है, थोड़ा सा दिमाग लगाओ। नेक्स्ट, एस इनमें से कौन सा कथन सत्य है? इसने कहा ए क्यूब प्लस में बी क्यूब के बारे में पूछा है। ए क्यूब बी क्यूब के मैंने बताए दो फॉर्मूले, एक तो होता है ए प्लस का बी ए स्क्वायर, ठीक है, माइनस ए बी प्लस में बी स्क्वायर। एक तो ये फॉर्मूला मैंने आपको बताया था कल, और एक मैंने कहा था बहुत इंपॉर्टेंट है, फॉर्मूला पूछेगा, ए क्यूब प्लस में बी क्यूब क्या होता है, ए प्लस में बी का whole cube minus three A B और ए प्लस का बी। अब बताओ मुझे इनमें से कौन सा फॉर्मूला अपने पास अवेलेबल है, कौन सा फॉर्मूला है दोस्तों इनमें से? देखो ए क्यूब बी क्यूब, यहाँ पे निशान माइनस का होता है तो ये तो नहीं होगा, क्योंकि हमारे पे माइनस का निशान है, यहाँ पर प्लस दे रखा है, ये तो नहीं होगा। ये ए क्यूब बी क्यूब का फॉर्मूला नहीं है, ये तो माइनस का है। ए क्यूब बी क्यूब ये चल जाएगा फिर तो कौन सा चल जाएगा, ए प्लस बी का होल क्यूब, ये वाला फॉर्मूला यूज कर रखा है, ठीक है ना, यही बताया था मैंने आपको, क्योंकि ये फॉर्मूला किससे बना था, ये फॉर्मूला किसका किससे बना, ये इससे बना था, ए प्लस बी का whole cube, A cube plus में बी क्यूब प्लस का थ्री ए बी और ए प्लस का बी। मैंने कहा था इस टर्म को उस साइड लेके जाएगा तो ए क्यूब प्लस में बी क्यूब बनेगा क्या, ए प्लस में बी का होल क्यूब माइनस का थ्री ए बी और ए प्लस का बी। इतनी बात क्लियर है, ठीक है। इस तरीके से भी आप कर सकते हो यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट, इसने बोला x is equal to one, y is equal to two और z is equal to three. आपसे पूछा है x cube, y cube और z cube minus three x y z आपसे पूछा है। अब यहां पर देखो, अब यदि फॉर्मूले के हिसाब से सोचे तो बहुत लेंथी हो जाएगा। कैसे, क्योंकि इसमें वैल्यू पुट करनी पड़ेगी। ये फॉर्मूला ऐसे बनेगा ना, x प्लस का y प्लस का z, x square y square z square minus x y minus y z minus z x, ये फॉर्मूला खुलता है। अब इसमें वैल्यू पुट करोगे लेंथी हो जाएगा, क्योंकि यहां पर कोई रिलेशन बन नहीं रहा। वो x plus y plus z का यदि सम जीरो है, यहां पर जीरो नहीं हो रहा, देखो ध्यान से, हम जनरल टर्म यूज कर लेंगे, यहां पर डायरेक्ट वैल्यू पुट कर देंगे। देखो ये इसमें इसका पूछा आपसे, आपसे पूछा है एक्स क्यूब प्लस में वाई क्यूब प्लस में z cube minus three x y z, यहीं पे वैल्यू पुट करो। देखो एक का क्यूब, दो का क्यूब और तीन का cube, three into one into two into three, ठीक है, ये हो जाएगा वन एट सत्ताईस माइनस नौ दूनी अठारह, जोड़ दो फिर इनको, कितना हो गया ये अट्ठाईस, ठीक है, ये हो गया अट्ठाईस, यहां से बच गया अपना दस, दस और छत्तीस अठारह आ गया ना, छत्तीस माइनस का अठारह, अठारह आ गया। कौन से ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में, सी हमारा आंसर हो जाएगा यहां से। इतनी बात क्लियर सबको, कोई दिक्कत तकलीफ हो जाएगा ना, बिल्कुल सिंपल है, कर लोगे ऐसे ही। नेक्स्ट, ऐसे क्वेश्चन भी हमने डिस्कस किए थे।
क्या है, मैंने आपको बताया ए क्या है इसमें, ए अपना दस है, बी अपना बीस है और सी अपना तीस है, यही है। तो क्या बन गया फॉर्मूला ऊपर, ए क्यूब प्लस में बी क्यूब प्लस में C cube minus three A B C, और नीचे क्या है, A square B square C square minus A B minus B C minus C A, ठीक है। तो फॉर्मूला ऊपर खुलेगा, हमें पता ऊपर का फॉर्मूला, ए प्लस का बी प्लस का C, A square B square C square minus A B minus B C minus C A. नीचे क्या है, ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में C square minus A B minus B C minus C A. तो कट जाएंगे, सेम टर्म है हमारी, कट जाएगी। यहाँ से क्या बचा, ए प्लस का बी प्लस का सी, ए कितना है भाई दस, बीस और तीस, कितना आ जाएगा यहाँ से, साठ आ जाएगा। कौन से ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में। इतनी बात क्लियर है। नेक्स्ट क्या बोला इसने, इसने कहा ए प्लस का बी हमारा सात है और ए बी हमारा बारह है, ए माइनस बी पूछा है। या तो फॉर्मूला लगा दो या फिर जुगाड़ बताया था मैंने, ऐसे दो नंबर सोचो जिनका योग सात हो गुणा क्या हो बारह हो, ऐसे दो नंबर सोचो आप, गुणा सात हो, सॉरी गुणा बारह हो जोड़ सात हो, क्या बनेगा चार और तीन, चार तीन बारह, तो इसका मतलब आपसे पूछा चार माइनस का तीन, क्या आंसर आ जाएगा भाई, एक आ जाएगा, ठीक है। या फिर फॉर्मूला कौन सा लगेगा फिर, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ए प्लस में बी का होल स्क्वायर माइनस का four A B, value put कर दो, ए प्लस बी कितना है सात, बारह, उनचास माइनस का अड़तालीस, तो क्या आएगा एक आएगा, ये आएगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर, और स्क्वायर उस साइड जाके रूट बनेगा तो वन का स्क्वायर तो स्क्वायर रूट तो वन ही होता है, तो भी आपका आंसर क्या आएगा, यही आएगा। फॉर्मूला लगाओगे तो भी आपका उत्तर यही आएगा और जुगाड़ से करोगे तो भी आपका उत्तर यही आएगा, ठीक है। इतनी बात क्लियर है सबको, कोई दिक्कत? ठीक। नेक्स्ट, इसने बोला दो संख्याओं का जो योग है वो आठ है और गुणा आपकी पंद्रह बटे चार है। क्या ये पंद्रह बटे चार है? सोचो ऐसे दो नंबर, पंद्रह बटे चार। देखो इसमें आपको सोचना पड़ेगा, अदरवाइज तो फॉर्मूला लगेगा। क्या पूछा आपसे, ए माइनस का बी पूछा है। फॉर्मूले से करोगे तो ऐसे करना पड़ेगा। अभी लगा था जो फॉर्मूला वही चला दो, ए प्लस में बी का होल स्क्वायर माइनस का four A B, value put करो। ए प्लस बी कितना है, आठ, चार ए बी कट जाएगा ये, चार से चार गया, चौसठ माइनस का पंद्रह, ठीक है, आठ है हमारा, पंद्रह बटे चार, ठीक है, चौसठ माइनस का पंद्रह, उत्तर में गड़बड़ तो नहीं है, चलो ठीक है, क्योंकि ए माइनस बी पूछा है, स्क्वायर नहीं पूछा है, तो यहां से कितना हो जाएगा हमारा उनचास, स्क्वायर उस साइड जाके क्या बन जाएगा, रूट बन जाएगा। किसका होता है दोस्तों, सात का होता है, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा सात। अब नंबर सोचोगे तो आपको थोड़ा सा फालतू सोचना पड़ेगा। यहाँ पर देखो क्या सोचूं, यहाँ पर ऐसे दो नंबर सोचो। देखो मैं यदि पंद्रह बटे दो और एक बटे दो सोच लूं, क्योंकि इन दोनों को जोड़ोगे आप, इन दोनों को जोड़ोगे, दोनों को जोड़ के देखो, पंद्रह एक संख्या तो हमारी पंद्रह बटे दो है और एक एक बटे दो है, तो पंद्रह बटे दो और एक बटे दो को जोड़ेंगे तो लघुत्तम आएगा दो, दोनों का योग सोलह हो जाएगा, तो योग कितना आ रहा है आठ, ठीक है। और इन दोनों की यदि गुणा करें यहाँ पे, पंद्रह बटे दो की और एक बटे दो की गुणा करेंगे, पंद्रह बटे दो गुणा में एक बटे दो, तो पंद्रह बटे चार आएगा ना भाई, तो इसका मतलब वो संख्या क्या है, पंद्रह बटे दो और एक बटे दो, दोनों घटाओगे तो एलसीएम आएगा दो, पंद्रह माइनस का एक, चौदह बटे दो बोले तो सात। इतनी बात क्लियर है, आप सोच सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। इसका मतलब वो दो नंबर कौन से हैं, पंद्रह बटे दो और एक बटे दो। इतनी बात क्लियर है। इसमें तो आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, मुझे तो पता था कि भी ऐसे तोड़ सकते हैं हम, ठीक है। आरी बात समझ में मुझे पता था भाई आधा नीचे दो आएगा, क्योंकि दो नंबरों की गुणा करें तो नीचे चार आना चाहिए, तो नीचे दो आएगा, डैम श्योर है ये तो, ठीक है ना। नीचे चार कब हो सकता है, जब दो और दो की गुणा करेंगे, ठीक है, नीचे चार आएगा। मुझे पता है ये हाफ है, नीचे दो है तो इसका मतलब हाफ होगा किसी का, किसका हाफ है ये, सोलह का, ठीक है। नेक्स्ट, इसने बोला है दोस्तों योग कितना है, योग दे दिया, ये बिना मतलब स्टेटमेंट के क्वेश्चन है, सीधा भी वैल्यू आप ऐसे दे सकता है बना बना के, ठीक है। आपसे पूछा ए माइनस का बी, फॉर्मूला लगाओगे वही चलेगा, अदरवाइज नंबर क्या सोचोगे, ऐसे दो नंबर सोचो, गुणा पंद्रह हो और योग आठ हो, पांच और तीन यही बात है। तो इसका मतलब ये पांच है और ये क्या है अपना तीन है, दोनों का अंतर कितना आएगा दोस्तों, दो आएगा। फॉर्मूला लगाओगे तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर लगाना पड़ेगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर माइनस का फोर ए बी। वैल्यू पुट कर दो, वैल्यू पुट करोगे यही आएगा आपका। ए प्लस का बी कितना है आठ, चार गुणा में पंद्रह, तो यहां से हो गया चौंसठ माइनस का साठ, यह आ गया चार, ए माइनस बी का होल स्क्वायर है, स्क्वायर उस साइड जाके क्या बन जाएगा, रूट बन जाएगा। किसका होता है भाई, दो का होता है। तो भी आपका आंसर क्या आएगा, यही आएगा। इतनी बात क्लियर है, इतनी बात क्लियर है। नेक्स्ट क्या बोला इसने, ए प्लस में बी नौ, ए बी बीस। ऐसे दो नंबर बताओ मुझे जिनका योग तो आए नौ और गुणा कितनी आई भाई, बीस आई। क्या बनेगा, पांच और चार नौ होता है, पांच चौका बीस होता है। आपसे पूछा A square minus B square, put कर दो। अपना ए पांच है, पांच का स्क्वायर, बी चार है, चार का स्क्वायर, पच्चीस में से सोलह गया, क्या आएगा, नौ आएगा। कौन से ऑप्शन में है, बी ऑप्शन में। बिना फॉर्मूले के भी कर सकते हो। फॉर्मूला लगाओगे तो कौन सा है हमारे पास फॉर्मूला, ऐसा कौन सा, देखो इसमें थोड़ा सा फालतू करना पड़ेगा काम, क्योंकि ए स्क्वायर हमें पता भाई A square minus B square के लिए क्या चाहिए आपको, ए प्लस बी तो है, ए माइनस बी और चाहिए। यहां पर आपको दो फॉर्मूले यूज करने पड़ेंगे फिर तो, ठीक है। ए माइनस बी के लिए कौन सा यूज करोगे पहले, ए माइनस बी के लिए ये यूज करोगे पहले, ए प्लस में बी का होल स्क्वायर माइनस का फोर ए बी। पहले यहां पर क्या निकालो फिर, पहले आप ए माइनस का बी निकालो, निकालो फटाफट। ए प्लस बी कितना है, नौ का square minus four A B, ठीक है। नौ का स्क्वायर इक्यासी, इक्यासी में से अस्सी गया एक, एक आया। स्क्वायर उस साइड जाके रूट बनेगा, किसका होता है, एक का होता है। आपसे क्या पूछा है, आपके पास आ गया यहां से A plus A minus B की वैल्यू आ गई, ए माइनस बी कितना आ गया अपने पास, एक है, और ए प्लस बी कितना है, नौ है। तो कर दो फिर A square minus B square क्या होता है, ए प्लस का बी और ए माइनस का बी। वैल्यू पुट कर दो यहां से, ये नौ है ये एक है, तो भी आपका उत्तर ये आएगा। मगर फॉर्मूले आपको दो यूज करने पड़ेंगे, एक फॉर्मूला ये और एक फॉर्मूला ये। यहाँ पर मैंने ये फॉर्मूला यूज किया है और यहाँ पर मैंने ये फॉर्मूला यूज किया है। दो फॉर्मूला यूज करने पड़ेंगे क्योंकि पहले आपको किसकी रिक्वायरमेंट होगी, यहाँ पर ए प्लस बी तो है ही, ए माइनस बी निकालना पड़ेगा आपको, ठीक है ना। इस तरीके से लेंथी प्रोसीजर हो जाता है। मैंने आपको शॉर्टकट यहाँ पर बता ही दिया, ठीक है। शॉर्टकट लगाओ, उत्तर पाओ, बात खत्म, ठीक है ना। तो वहां पर मतलब ढीठ नहीं होके बैठना कि मैं तो है ना तरीके से ही करूंगा, ठीक है। तरीका नहीं देखता, सिलेक्शन देखते हैं, नंबर देखते हैं कितने आए हैं आपके, कैसे किया है, चाहे तुक्का मारा हो उससे कोई मतलब नहीं है हमारा, ठीक है। नौकरी लगो। देखो अगला जो फॉर्मूला हमारा क्या पूछा आपसे, A plus B plus C दे दिया। क्या फॉर्मूला होता है, ए प्लस का बी प्लस का सी होता है दोस्तों।
ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में सी स्क्वायर प्लस का two A B B C और सी। लगा दो फॉर्मूला फटाफट। Formula A plus B plus C कितना है? तेरह। ये कितना है? सिक्सटी नाइन है। आपसे पूछा two A B B C C A हमें निकालना है। ये कितना होगा? एक सौ उनहत्तर हो जाएगा। ये अपना उनहत्तर है। Two A B B C C A, ये सिक्सटी नाइन इस साइड आके दोस्तों क्या हो जाएगा? माइनस का हो जाएगा। क्या बचा अपने पास? Two A B B C C A कितना है? सौ है। ठीक है, काटो इसको, दो से काटेंगे तो कितना हो जाएगा? पचास हो जाएगा। तो अपना क्या आया? ए बी बी सी और सी ए कितना आ गया दोस्तों? पचास आ गया। है किसी ऑप्शन में पचास? बिल्कुल है, सी आंसर हो जाएगा हमारा। इतनी बात क्लियर है। तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर, एक सौ उनहत्तर उस साइड जाके माइनस का हो जाएगा, सौ बचा, दो से काटेंगे तो कितना आ जाएगा आपका? पचास आ जाएगा। क्लियर? कोई दिक्कत तकलीफ हो जाएगा ना? बिल्कुल सिंपल है। नेक्स्ट क्या बोला इसने? X माइनस का y आपको दिया तीन और xy आपको दिया है दस। ऐसे दो नंबर बताओ, गुणा तो दस आए और अंतर तीन का हो, क्या बनेगा? पांच दूनी दस। X माइनस का y तीन है और xy अपना दस है। ऐसे दो नंबर बताओ, गुणा दस हो अंतर तीन का हो, तो पांच और दो, ये अपने लिए x है और ये अपने लिए क्या है? Y है। ठीक है, तो आपसे पूछा है x प्लस का y, कर दो फिर, पांच प्लस का दो कितना हो जाएगा भाई? सात हो जाएगा। शॉर्टकट यूज करो, शॉर्टकट लगाओ उत्तर पाओ, है ना। <clears throat> तो क्या हो जाएगा? सात। अदरवाइज फॉर्मूला लगाना पड़ता, पड़ता आपको, कौन सा? X माइनस वाई का, x प्लस वाई का होल स्क्वायर क्या होता है? X माइनस वाई का होल स्क्वायर प्लस का फोर एक्स वाई। लगा दो फॉर्मूला। X प्लस वाई हमें निकालना है। X माइनस वाई कितना है? तीन, चार गुणा में दस, ठीक है, चालीस और नौ उनचास, फोर्टी नाइन है। X प्लस वाई का होल स्क्वायर, स्क्वायर उस साइड जाके क्या बन जाएगा? रूट बन जाएगा। किसका होता है भाई? सात का होता है। तो भी आपका उत्तर यही आता है। जो आपको ठीक लगे वो कर लेना। मैंने जुगाड़ भी बता दिया आपको और फॉर्मूले से भी बता दिया, ठीक है। नेक्स्ट अगला क्या है? X माइनस का y पांच है, xy छियासठ है। क्या पूछा है? X square minus Y square.
ऐसे दो नंबर दसो मैनू कि अंतर तो हो छः दा और डिफरेंस कितने का है, सॉरी मल्टीप्लाई क्या हो छियासठ, क्या बनेगा वही ग्यारह और छः, ग्यारह और छः, ग्यारह और छः छियासठ होता है, मल्टीप्लाई करें तो अंतर पाँच का होता है। इसका मतलब ग्यारह का स्क्वायर माइनस छः का स्क्वायर कर सकते हैं यहाँ पर, क्योंकि अपने लिए x ये हो जाएगा और y क्या हो जाएगा छः हो जाएगा। तो करो फिर यहाँ पर, तो ये हो जाएगा एक सौ इक्कीस माइनस का छत्तीस, एक सौ इक्कीस माइनस का छत्तीस कितना हो गया पिचासी हो जाएगा। तो यही तो आंसर है, शॉर्टकट यूज करो, ठीक है। फॉर्मूला लगाओगे तो ये लेंथी हो जाएगा, क्यों? क्योंकि हमें पूछा गया है x square minus y square, उसके लिए आपको x प्लस के y की भी जरूरत पड़ेगी, क्योंकि x माइनस वाई तो अपने पास है। एक फॉर्मूला तो ये यूज होगा। पहले आप क्या निकालो फिर x प्लस का y निकालो, जैसे पहले क्वेश्चन ऐसा आया था हमारे पास, x माइनस वाई का होल स्क्वायर प्लस का फोर एक्स वाई, ये फॉर्मूला हम यूज कर सकते हैं यहाँ पर। तो करो फिर, देखो x प्लस का y का होल स्क्वायर, ये कितना दे दिया आपको, पांच का स्क्वायर माइनस चार गुणा में छियासठ, ठीक है। एक्स वाई कितना है, छियासठ है, और अंतर कितने का भाई, प्लस आएगा यहाँ पर, ठीक है। ये हो गया अपना पच्चीस प्लस छह चौका चौबीस, दो छह चौका चौबीस छब्बीस, तो यहां से कितना हो गया nine eight two, x plus का वाई का होल स्क्वायर, स्क्वायर उस साइड जाके क्या बन जाएगा, रूट बन जाएगा। किसका होता है टू एटी नाइन, किसका होता है भाई, सत्रह का होता है। इसका मतलब x प्लस वाई कितना आ गया सत्रह। यहां से हमने ये फॉर्मूला यूज किया है, आगे हम इसका यूज करेंगे, क्या होगा देखो, हमें पता है x square minus y square क्या होता है, यहां से अपना क्या आया x प्लस वाई कितना आ गया भाई, यहां से सत्रह आ गया। तो ये होता है x प्लस का y और x माइनस का y। x प्लस वाई कितना है सत्रह और x माइनस वाई कितना दोस्तों, x माइनस वाई कितना दिया है पांच, सत्रह पांच पिचासी होता है, तो भी आपका उत्तर यही आएगा। यहां पर फिर आपको डबल फॉर्मूला यूज करने पड़ेंगे, ठीक है। पिचासी आंसर हो जाएगा, कौन से ऑप्शन में पिचासी, ए ऑप्शन में है, ए आंसर हो जाएगा। फॉर्मूले से करो या शॉर्टकट से करो, ये जल्दी होगा, ये थोड़ा लेंथी हो जाएगा। इतनी बात क्लियर सबको, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्या बोला इसने, इसने बोला है x प्लस का y आठ है और x माइनस का y अपना जीरो है। ऐसे दो नंबर बताओ मुझे जिनका जोड़ तो आए आठ, अंतर जीरो का हो, वो बनेगा चार और चार। आपसे क्या पूछा है, एक्स वाई, ये आपसे पूछा है, ठीक। तो इसका मतलब चार एक्स अपना क्या है चार है और वाई भी क्या है अपना चार है, तो ये हो जाएगा चार और चार, चार चौके सोलह। तो कौन से ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में।
ठीक है, या फिर आप फॉर्मूला लगाओगे, हमें क्या क्या पता है, ये तीनों टर्म कौन से फॉर्मूले की है बताओ। ये फॉर्मूला हमारा यही, कोई भी लगा दो, x प्लस का y वाला लगा दूं, x माइनस वाई का होल स्क्वायर प्लस का फोर एक्स वाई, कोई भी फॉर्मूला यूज कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। देखो वैल्यू पुट करो यहाँ पर, x प्लस वाई कितना है आठ, ये कितना हो गया जीरो, फोर एक्स वाई, ये तो जीरो हो गया हमारा, चार एक्स वाई बराबर कितना हो गया चौंसठ, ठीक है, तो काट दो इसको, काटेंगे तो कितना हो जाएगा सोलह चौका चौंसठ होता है, एक्स वाई कितना हो जाएगा सोलह। समझ गए बात? तो भी आपका आंसर क्या हो जाएगा सोलह ही होगा। इतनी बात क्लियर है सबको, कोई दिक्कत? ठीक। नेक्स्ट आपको क्या दिया है, x माइनस का y आपको दिया चार और गुणा दी है बत्तीस। ऐसे दो नंबर सोचो जिनका आपसे पूछा x अपॉन वाई, क्या पूछा आपसे, x अपॉन में y क्या होगा, ठीक है, x अपॉन वाई आपसे पूछा गया है, मतलब आपको पहले x और y के बारे में तो पता करना पड़ेगा ना भाई, x और y के बारे में आपको अच्छे तरीके से डिस्कस करना पड़ेगा। ऐसे दो नंबर बताओ जिसका अंतर तो हो चार का गुणा हो बत्तीस, आठ चौका बत्तीस, सिंपल सी बात है। तो ये अपना x हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा अपना y, ठीक है। x क्या अपना आठ और y कितना है चार, तो क्या आंसर हो जाएगा दो। है किसी ऑप्शन में? बिल्कुल है, बी आंसर हो जाएगा हमारा। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं है। अदरवाइज फॉर्मूले, फॉर्मूला यहाँ पर इक्वेशन बनेगी, दो इक्वेशन बनेगी। पहले आपको x माइनस का y निकालना पड़ेगा, सॉरी x प्लस का y, ऐसे x माइनस वाई का होल स्क्वायर प्लस का फोर एक्स वाई, ये लेंथी हो जाएगा आपके लिए। कैसे देखो अभी दिखाता हूँ सोल्व करके। x प्लस का y हम निकालेंगे पहले, वैल्यू पुट करो, चार का स्क्वायर प्लस में चार गुणा में बत्तीस, चार का स्क्वायर सोलह हो जाएगा, ठीक है, चार दूनी आठ, चार तीन बारह, एक सौ चौवालीस। स्क्वायर उस साइड जाके क्या बन जाएगा भाई, रूट बन जाएगा, सिंपल सी बात है। x प्लस का y क्या हो जाएगा, एक सौ चौवालीस किसका होता है, बारह का होता है। आपके पास x प्लस का y आ गया, आपके पास x प्लस का y आ गया बारह, और x माइनस वाई भी आपके पास था कितना, चार। दोनों को जोड़ो, दोनों को जोड़ेंगे तो प्लस माइनस कट जाएगा, टू एक्स is equal to सोलह, एक्स की वैल्यू क्या आ गई यहाँ से आठ, वही तो मैं कह रहा था एक्स आठ है, देख लो चाहिए। दोनों का जोड़ यदि बारह तो y क्या होगा, चार होगा, सिंपल सी बात है, वही तो मैं कह रहा हूं y चार होगा। आपसे क्या पूछा है, यहां पर आपसे पूछा गया है, यहां से आपसे पूछा गया है कि भी x अपॉन वाई क्या होगा, x आठ है y चार है, तो भी आपका उत्तर क्या आएगा, दो आएगा। मगर इतनी बातें आप एग्जाम में नहीं सोच सकते, सच्चाई है, रियलिटी है ये। जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे तो इतनी बातें आप सोच ही नहीं सकते थे भाई कैसे एक्स वाई की वैल्यू आएगी, सच्चाई है ये, ठीक है। तो यहाँ पर आप इस तरीके से करोगे तो वो बेटर रहेगा। तो मैं आपको यही सजेशन करूंगा कि इसी तरीके से करने की कोशिश करना, अदरवाइज तरीका मैंने आपको बता दिया है, किसी बुक वगैरह में आप देखोगे तो इस तरीके से सोल्व किया मिलेगा।
इतनी बात क्लियर है, क्योंकि हमें एक्स और वाई की वैल्यू तभी पता चलेगी, क्योंकि किसी फॉर्मूले में एक्स अपॉन वाई नहीं होता भाई। जो बारह फॉर्मूले मैंने आपको बताया किसी में आपको एक्स अपॉन वाई नहीं दिखेगा। इतनी बात क्लियर है, ठीक। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है, इसने क्या बोला है, ये रूट बीस है भाई, रूट बीस है, आपको बोला है ए प्लस का बी प्लस का सी है रूट बीस, ठीक है, A square B square C square आपको दिया दस, और आपसे बोला ए बी बी सी और सी ए क्या हो। फॉर्मूला आपको याद ही है क्या, ए प्लस में बी प्लस में सी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square B square C square plus का two A B B C और सी। ये हमारा फॉर्मूला जिसका हम यूज करेंगे। देखो A plus B plus C क्या है, रूट ट्वेंटी, ठीक। आगे हम बात करते हैं A B B C, A square B square C square कितना है, दस, ये हमें फाइंड आउट करना है। रूट, रूट से स्क्वायर रूट करता है हमारा, आपको पता अच्छे तरीके से, ठीक। स्क्वायर रूट से रूट कट जाता है बीस, दस, two A B B C और सी, दस इस साइड आगे क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा, two A B B C और सी कितना हो गया दस, दो से काटेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ से दो से कट जाएगा, ये उस साइड आके दो भाग में हो जाएगा, तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा यहाँ पर फाइनली, ए प्लस का ए बी बी सी और सी हो जाएगा हमारा पाँच। है किसी ऑप्शन में? बिल्कुल है, पाँच हमारा आंसर हो जाएगा। इतनी बात क्लियर है भाई, ठीक है, कर लोगे। फॉर्मूला लगाना है, स्क्वायर से रूट कट जाएगा, दस इस साइड आके माइनस का हो जाएगा, फिर दो से भाग कर देंगे, गुणा में है उस साइड जाके भाग में होगा, तो आंसर क्या आएगा आपका फाइनली पाँच। इतनी बात क्लियर है, ठीक है। तो ये थे हमारे अभ्यास वन के क्वेश्चन जिनके बीच ऊपर हमने प्रैक्टिस की है, ठीक है। आगे वीडियो में करेंगे हम पार्ट टू, इसका लेवल टू करेंगे हम, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब थोड़ा सा पेपर का लेवल उठाना होता है तब वहाँ से क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।